गर बैठे स्टड़ी करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी प्रिस करें दोस्तों आज के इस क्लास में एक कहानी के माध्यम से हिंदी पढ़ने का प्रेक्टिस करेंगे तो चलिए बीना देर किये वे क्लास को सुरू करते हैं तो कहानी का नाम है डणपोक पत्थर तो आईए सुरू करते हैं बहुत पहले की बात है एक शिल्पकार मुर्ती बनाने के लिए जंगल में पत्थर धुनने गया वहां उसको एक बहुत ही अच्छा पत्थर मिल गया जिसको देखकर वह बहुत खोश हुआ और कहा यह मुर्ती बनाने के लिए बहुत ही सही है जब वह आ रहा था तो उसको एक और पत्थर मिला उसने उस पत्थर को भी अपने साथ ले लिया घर जाकर उसने पत्थर को उठा कर अपने अउजारों से उस पर कारिगीरी करना शुरू कर दिया अउजारों की चोट जब पत्थर पर हुई तो वह पत्थर बोलने लगा की मुझे को छोड़ दो इससे मुझे बहुत दर्द हो रहा है अगर तुम मुझे पर चोट करोगे तो मैं बिखर कर अलग हो जाऊंगा तुम किसी और पत्थर पर मुर्ती बना लो पत्थर की बात सुनकर शिल्पकार को दया आ गई उसने पत्थर को छोड़ दिया और दूसरे पत्थर को लेकर मुर्ती बनाने लगा वह पत्थर कुछ नहीं बोला कुछ समय में शिल्पकार ने उस पत्थर से बहुत अच्छी भगवान की मुर्ती बना दी गाउ के लोग मुर्ती बनने के बाद उसको लेने आहे उनने सोचा की हमें नारियल फोड़ने के लिये एक और पत्थर की जरूरत होगी उन्होंने वहां रखे पहले पत्थर को भी अपने साथ ले लिया मुर्ती को ले जाकर उन्होंने मंदिर में सजा दिया और उसके सामने उसी पत्थर को रख दिया अब जब भी कोई व्यक्ति मंदिर में दर्शन करने आता तो मुर्ती को फुलों से पूजा करता दूद से असनान कराता और उस पत्थर पर नारियल फोरता था जब लोग उस पत्थर पर नारियल फोरते तो बहुत परिशान होता उसको दर्द होता और वह चिलाता लेकिन कोई उसकी सुनने वाला नहीं था उस पत्थर ने मुर्ती बने पत्थर से बात करी और कहा कि तुम तो बड़े मजे से हो लोग तो तुम्हारी पूजा करते हैं तुमको दूध से असनान कराते हैं और लड़ों का प्रशाद चढ़ाते हैं लेकिन मेरी तो किस्मत ही खराब है मुझ पर लोग नारियल फोड कर जाते हैं इस पर मुर्ती बने पत्थर ने कहा कि जब शिल्पकार तुम पर करीगरी कर रहा था यदि तुम उस समय उसको नहीं रुकते तो आज मेरी जगह तुम होते लेकिन तुमने असान रास्ता चुना इसलिए अभी तुम दुख उठा रहे हो उस पत्थर को मुर्ती बने पत्थर की बात समझ आ गई थी उसने कहा कि अब से मैं भी कोई शिकायत नहीं करूंगा इसके बाद लोग आकर उस पर नारियल फोरते नारियल तुटने से उस पर भी नारियल का पानी गिरता और अब लोग मुर्ती को प्रसाद का भोग लगा कर उस पत्थर पर रखने लगे तो दोस्तों आज के क्लास बस इतना ही क्लास कैसे लगा है प्लीज कॉमेंट करके जरूर बताना और इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने सभी दोस्तों को शेर कर दीजिए और चानल पर नहीं तो चानल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि इसी परदार की नौलजबल वीडियो का नोट्रिफिकेशन आपको मिलता रहा है जय हिन जय भारत फिर मिलते हम नेक्स्ट कलास में